नमस्कार दोस्तों हमारे इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है अगर आप भी श्री किशन के भगते हैं तो कमेंड में जे श्री किशन अवश्य लिखिए आज की उपस्तिती में हम लोग कल यूग की उन कड़वे सत्य के बारे में जानेंगे जो भगवान श्री किशन ने करते हैं बगवान श्री किशन ने दौबर यूग में ही कल्यूग का वर्णन कर दिया था महबारत के समय की बात है बगवान श्री किशन से कल्यूग के बारे में चर्चा की और कल्यूग के बारे में विस्तार से पूचा और जाननी की इच्छा जारी की कि कल्यूग में मनु स्थार से बता नहोंगा उसी आहदार पर आपको कल्यूक की गती के बारे में बता पाऊंगा वगवाणश्री किशन ने मुस्कराते हुए कहा अब आप लोग बताएं कि आप ने क्या क्या देखा और सबसे वेली युदिस्टर ने कि है योगेश्वर मैंने तो सून वाला हाती देखा इसका अर्थ क्या है तब भगवान श्री किशन ने कहा इसका अर्थ ये है कि कल्यूग में ऐसे लोगों का राजे होगा जो तोनों और से सुषन करेंगे बोलेंगे कुछ और करेंगे कुछ और मन में कुछ और और कर्म में कुछ और ऐसे ही लोगों का राज्य होगा उसके बाद मा बली भीम ने भी कहा वासुदेव मैंने एक गाय को देखा जो अपने बच्चे को इतना चाट रही थी कि वह बच्चा लहुलाल हो गया था इस परसन का उत्तर देते हुए शिरी किशन ने कहा इसका आर्थ यह है कि कल युप में माता-पिता अपनी संतानों के परिवार का मौ माया में ही बांद कर रखेंगे जिसके कारण उनका घर बरवाद हो जाएगा किसी दूसरे का बेटा घर चोड़कर सादू बनेगा तो हजारों व्यक्ति उनके दर्सन करेंगे कि यदि अपना ही बेटा सादू बनत अरजुन ने कहा है योगेश्वर मैंने जो देखा वह तो इससे भी अधिक आश्चनी जनक था मैंने देखा कि एक पक्षी के पंको पर वेद की रचाय लिखी वी थी और वह पक्षी मुर्दे का माज कहा रहा था इसका अख्या अरते इस पर भगवान शीरी किसन ने मुस्कराते वे कहा कि कल्यूक पे ऐसे लोग होंगे जो बढ़ी ज्यानी और त्याहनी के खेलाएंगे ज्यान की चर्चा तो करेंगे लेकिन उनके आशरें राक्षी होंगे बढ़े पंडित और विद्वान खेलाएंगे किन्तु वह यही देखते रहेंगे कि कौन सा मनुस्य मर जाए और हमारे नाम पर संपती कर जाए चाहे कितने भी बड़े लोग होंगे किन्तु उनकी द्रश्टी दूसरे के धन और पत के उपर ही रहेगी सत्पुरुस्तो बहुत ही कम दिखाई देंगे नकुलन न कहा है मदुसुदन मैंने देखा कि 6-7 कुए थे और आसपास के कुओं में पानी था किन्तु बीच का कुओं खाली था बीच का कुओं गेरा था फिर भी पानी नहीं था ऐसा केसे हो सकता है और इसका क्या अर्थ है इस पर भगवान शीरी किशन बोले कल्यूक में धनी लोग लड़के और लड़की के विवा के छोटे बड़े माउस सो में सत्ता के लालच में बहुत ज़्यादा पैसा खर्च कर देंगे किन्तु अगर किसी भूके को देखेंगे तो उसकी साहिता करने में किसी व्यक्ति को कोई भी रूची नहीं होगी उनका अपना ही सदा भूक से मरेगा फिर भी वह लोग उससे देखते रहेंगे दूसरी और मोज मस्ती मदीरा पान मास खाना सुन्दरता और व्यासन में पैसे उड़ा देंगे किन्तु किसी के दो आशु पोचने में किसी को कोई भी रूची नहीं होगी खेने का तात्विर यह है कि कल्यूग में अनका बंडार तो होंगे लेकिन लोग भूक से मर जाएंगे सबसे अंत में सह देव ने कहा वासुदेव में ने देखा कि एक बहुत बड़ी चटान परवस से गिरी और उसे बड़े से बड़े वरक्ष भी नहीं रोक पाए किन्तु एक अध्यन छोटे से बोधे का इस पर्स होते ही वे चटान वहीं पर इस्तर हो गई इसका अर्थ बताते हुए शिरी किशन ने कहा कल्यूग में मनुश्य की बुत्ती शीन हो जाएगी और उसका जीवन पतन हो जाएगा और उस पतन को धन और बड़े से बड़े सत्ता रूपी विरक्ष रोकने में शक्षम नहीं रहेंगे किन्तु हरी के नाम से छोटे से पोदे मनुश्य के जीवन का पतन होना रुख जाएगा और कल्यूग में हरी नाम ही मौक्ष और मुक्ति का एक मात्र मार्ग होगा लेकिन जो लोग ऐसे आदतों से दूर रहेंगे उस पर कल्यूग का नहीं बलकि परमात्दा का परवाव होगा तो दोस्तो कल्यूग में पांच सत्य जो भगवान शिरी किशन ने पांड़ों को बताये थे और आज ये है सब हम अपने आसपास भी देख रहे हैं दोस्तो ये सबी बातों को अपने जीवन से जोड़ कर देखे तो आप पाऊगे की कल्यूग के परवाव से ये सबी अउगूण हमारे अंदर है लेकिन इस कहानी के माध्यम से कुछ सीख लेकर हमें अपने जीवन में आउशक बतलाव ले सकते हैं